नमस्ते, राधी राधी, हेलो प्यारे बच्चों, वेल्कम है आपका हमारी यूटीब चैनल बाइवर्स, यूनिवर्स आप बाइवलोजी में तो वेल्कम है सभी प्यारे बच्चों का जो अपना फिप्त सेमेस्टर पास करके सिस्थ सेमेस्टर में एडीचन ले चुके हैं और उनकी क्लासेश स्टार्ट हो चुकी हैं तो हमने सोचा क्यों ना बच्चों के सीलेवस को कम्पलेट कराते हुए, उनकी सीलेवस को ध्यान में रखते हुए कल फ़स्ट जैन था, आप 2024 में एंटर कर चुके हैं तो आपके साथ नई चीजे भी होनी चाहिए, तो कल मैंने आपको botany जो आपका 6th semester है, उसके दोनों paper का syllabus explain किया था, आज इस lecture में हम cover करने वाले हैं आपका जो botany first paper है, जिसमें आपको cytogenetics, plant breeding and nanotechnology, आपके paper का नाम क्या है, cytogenetics, यानि कि आपको cell biology और genetics के बारे में पढ़ना है plant breeding के बारे में पढ़ना है और nanotechnology, ये तीन पार्ट हैं आपके पूरे paper में ठीक है, इन तीनों पार्ट को आपको cover करना है, अगर बात की जाए आपके पहले topic की, तो पहला ही topic आपका cell biology है, ठीक है, cell biology में आपको cell का structure, cell का function, cell के जो organelles हैं उनके बारे में, chromosome का पूरा structure, cell signaling के बारे में ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, इसमें पढ़नी है, ठीक है, तो lecture स्टार्ट करने से पहले, पहली बात तो मैं ये lecture आपको जादा तर hand written notes या फिर slide से पढ़ाऊंगी, hand written notes इसलिए मैं prefer कर रहे हूं, क्योंकि यहाँ पे मैं कई books से पढ़कर आपके लिए एक concise manner में चीजे रखती हूं, आपको लगता है कि मैं आप board पे खड़े होकर क्योंने पढ़ा रहे हो, तो वहाँ पे मुझे जैसे कई सारी चीजों को मुझे इकठा करना रहता है, तो इकठा करके मैं सोचती हूं आपको एक best note दिया जाया, जो कि आपके हर exam के लिए चाहे, आ पहले आपसे एक request है कि आप ली चैनल को subscribe कर लिजे ताकि आपको इसकी notification जो है सबसे पहले मिले और अपने दोस्तों के साथ CRJ करिए, तो चलिए start करते हैं, पढ़ना क्या है हमें आपका पहला unit है cell biology, cell biology, जो आपका पहला unit है उसका, उसका नाम है cell biology, cell में आपको उसका, cell का सबसे पहला ही topic जो है आपको, उसमें क्या पढ़ना है cell structure and function, ठीक है, क्या पढ़ना है आपको cell structure and function के बारे में, कि cell का structure क्या होता है और function क्या होता है, और आप सब को पता होगा एक statement कि cell को structural and functional unit of the body कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, इसको मैं detail में आपको बताऊंगी, ठीक ह थोड़ी सी basic चीज़े जान लेते हैं, कि अगर cell की आप study करते हैं, तो उस study को हम cytology की नाम से जानते हैं, cytology का मतलब होता है, cell और logi आपके logos से मिलकर बना हुआ है, कहीं पे भी आपके पूरे biology में जहां भी logos word आए, उसका मतलब होता है study, ठीक है, आप किसी चीज को क्या कर कि cell की discovery किसने की, कब की, क्योंकि यहां से तो question आपके बनते हैं, non living cell, living cell, कैसे कैसे किसने discover किया, ठीक है, तो cell की discovery में सबसे पहला जो नाम आता है, वो आता है आपके scientist Robert Hooke का, कौन से scientist Robert Hooke, इनके बारे में आप सबने classic से सही पढ़ना स्टार्ट कर दिया होगा, इनका नाम जरूर में अंसन किया जाता है, ठीक है, तो Robert Hooke की अगर बात की जाएं, यहां पे कुछ रीजे लिखी हुए इनके बारे में, Robert Hooke ने क्या किया था, Robert Hooke ने सबसे पहले एक कौर्क का टुकड़ा, ठीक है, आप सबने अपने लेवे में बॉटल देखा होगा, इस तरीके से क लकडी का टुकड़ा रखा रहे था, ठीक है, वो जो कौर्क था, उसे हम किस से अप्टेंड करते हैं, उसे अप्टेंड करते हैं, एक प्लांट है, जिसका नाम है कौर्कस सुबर, जिसे की ओक प्लांट कहते हैं, उससे अप्टेंड करते हैं, तो Robert Hooke ने, उनके दिमाद मे यूज किया, ठीक है, माइक्रो स्कोप का यूज किया और माइक्रो स्कोप में छोटा सा पार्ट उस कॉर्क के टुकडे का लेकर, उन्होंने देखा कि उसमें कुछ इस तरीके से dead cell पे ठीक है ये बात आप ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि कभी-कभी पुछ लेता है living cell की discovery कि ने की थी, dead cell की discovery कि ने की थी तो आपको ये बात पता होने चाहिए कि जो Robert Hook थे उन्होंने 1665, year था 1665, dead cell cork के टुकुडे को लिया और microscope में देखा, तो उन्होंने कुछ compartment like structure को देखा, इस compartment like structure को उन्होंना नाम दिया, cell ठीक है, अब दूसरे scientist आते हैं जिनका की नाम है Anthony Von Levenhawk, दूसरे scientist आते हैं आपके Anthony Von Levenhawk और इनका year होता है 1764, अब ये क्या करते हैं, ये जो Robert Hook थे, उन्होंने क्या किया था कि एक non-living cell को लिया था, लेकिन अगर Anthony Von Levenhawk की हम बात करते हैं, तो इन्होंने क्या किया living cell का use किया था, और वो living cell था rod like bacteria, अगर आप सबने अभी तक bacteria पढ़ा होगा, तो आपको पता ह सर्कुलर, विब्रियो, कई सेप के क्या होते हैं, आपके बैक्तिरिया पाय जाते हैं, तो इन्होंने जिस बैक्तिरिया का use किया था, रोड लाइक बैक्तिरिया, और Anthony Von Levenhawk लिने जो माइक्रोस्कोप यूज किया था, उसकी रिजिलेशन क्वालिटी और उसका जो देखने की सेल की, लेकिन किसमें एक living structure में, जिसको की rod like bacteria में, ठीक है, तो इन दोनोंने basically क्या किया, सेल की discovery में contribution किया था, पहले सेल की discovery, Robert Hook ने की ती, dead cell में, और दूसरी बार उसके बाद, उस सेल की discovery, Anthony Von Levenhawk ने की, एक living cell में, तो इससे पता चला कि जो cell है, वो चाहे आपका non living thing ह सभी में पाया जाता है, ठीक है, अब दूसरी theory जो आती है, सेल को लेकर, उसको हम cell theory के नाम से जाने जानते हैं, ठीक है, cell theory में basically दो scientist आपके, बहुत जादे role play करते हैं, शुरू में जो cell theory की discovery हुई थी, तो cell theory में सबसे पहले जो scientist थे, वो थे आपके German botanist, जिनका नाम था लीडन, Matthew Sliden, Matthew Sliden, 1838 में, ठीक है, और दूसरे साइन्टिस्ट थे, इन्हों ने अलग डिसकोवरी की, Matthew Sliden ने 1838 में एक अलग discovery की cell के उपर ठीक है खोज किया और फिर उसी के बाद British geologist एक थे ये British के थे और ये German के आद दोनों लोग अलग अलग जो होँ पर खोज किये थे लेकिन जब इन्होंने देखा कि हमारी जो खोज है वो discovery है वो similar है तो इन्होंने एक साथ publish किया था एक theory को जिसे की cell theory के नाम से जाने जाते हैं तो cell theory के बारे में 1839 में British geologist swan जिसको की theodore swan के नाम से जाने जाता है इन्होंने discovery की ठीक है इन दोनोंने मिलकर दो statement दिये उस statement में इन्होंने कहा कि जो cell होता है ठीक है वो all living organism जब जो होते हैं वो cell से मिलकर बने होते हैं कोई भी अगर living organism है तो वो किस से मिलकर बना हुआ है cell से मिलकर बना हुआ है और cell को इन्होंने कहा कि body की ये structural and functional unit है अब structural and functional unit को आपको यहां समझना होगा structural से मतलब क्या है आपकी body में cell है cell किस से बना है proton neutron से मिलकर cell के बाद tissue आते हैं tissue के बाद क्या आता है organelles आते है organelles के बाद organ system आता है फिर आपकी पूरी body बनती है तो आपकी body का formation कहां से हो रहा है एक छोटे से cell से ठीक है एक छोटे से cell से जैसे mother के womb में एक baby का formation पहले sperm और ova के मिलने से जैगोट का formation होता है उसी तरीके से cell जो है क्या है structural unit है यानि कि पूरे structure का formation इसका start एक छोटे से cell से हो रहा है दूसरा functional unit functional unit आप कोई भी function ले लिजिए mitochondria ATP produce करता है आपका photosynthesis होता है chloroplast में ये सारे structure कहां पर पाए जारे है आपके cell में पाए जारे अभी जो मैं cell का structure आपको दिखाऊंगी plant and animal cell का तो आप उसमें देखेंगे कि सारे structure cell में पाए जारे तो मतलब function का भी काम क्या कर रहा है cell ही कर रहा है तो इसी वज़े से structural and functional unit of life कहा जाता है अगर आगे हम बढ़ते हैं तो फिर उसी cell theory को थोड़ा सा modify करके जिसको की modern cell theory के नाम से जाना जाता है उसे propose किया Rudolph Virko ने 1859 में Rudolph Virko एक scientist थे इन्होंने 1859 में एक modern cell theory दी और उन्होंने cell के बारे में एक statement दिया जो की Latin word का statement था Omnis Cellula E Cellula इसका मतलब है कोई भी cell जो नई cell बन रही है वो किसे से बन रही है एक pre-existing cell यानि कि ये कोई cell है अगर कोई नई cell बन रही है तो वो इसी से बनेगी ठीक है वो इसी से बनेगी कोई भी cell फिर नई cell बनेगी तो वो आपकी इसी से बनेगी ठीक है तो कोई भी cell जो बनेगी वो pre-existing cell, यानि कि पहले से जो cell present है, उसी से आपकी नई cell बनेगी, ठीक है, इसका एक exception भी था, इसका exception था virus, जो कि क्या होता है, A-cellular है, यानि कि A-cellular means इसमें cell ही नहीं पाजाता है, इसको connective link भी कहा जाता है, आपके between non-living and living cell का, यहां से question बनता है, कि which organism known as connective link between non-living and living cells, तो क्या होते हैं, आपके viruses होते हैं, ठीक है, यहां तक तो बात हो गए, अब थोड़ा सा हम लोग सेल की size के बारे में जान लेते हैं, तो cell का size जो होता है, वो बहुत जादे variable होता है, यानि कि changeable होता है, यहां पे vary नहीं, vary रहेगा, ठीक है, vary, V-A-R-Y, variable होता है, large भी हो स में कौन सा होता है, तो वो है आपका PPLO, जिसे की mycoplasma कहते हैं, और यह एक टाइप का bacteria, आप इसे note कर लीजेगा, कि this is a type of bacteria, यह एक टाइप का bacteria है, जिसे की smallest cell के नाम से जाना जाता है, और इसे mycoplasma कहा जाता है, इसकी अगर हम लंबाई की बात करें, या जो इसका diameter होता ह वो 0.1 micron, mu, यह mu लिखा हुआ है, micron का होता है, और फिर वहीं बात कीज़े, सबसे largest cell की, आप सब को पता होगा, बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं, ostrich का egg, अगर हम बात करते हैं, ostrich की याग की, पूरा इसका cell, यह है, cell और अंदर york, वगएरा सब लेके, तो यह 6 inches का होता है लेकिन अगर हम इसके उपर की covering को निकाल दें, तो यह 3 inches का होता है, इतने का होता है, 3 inches का, बात करते हैं, longest cell की, अभी तो बात की आपने largest cell की, मतलब, जो सबसे large था, longest cell, मतलब, लंबाई में जो सबसे बढ़ा हो, तो वो आपकी होते है, nerve fiber या nerve cells, आप इसको कह सकते हैं कि 90 cm, आप जो scale use करते हैं अपने घरों में, 15 cm वाली, उस 15 cm scale के आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 90 cm कितना होगा, ठीक है, फिर एक cell पाई जाते है, unicellular alga, ठीक है, unicellular alga, मतलब, एक ही cell से पूरी algae बनी हुई है, जिसका की नाम है acetabularia, जो कि 10 cm का होता है, ठीक है, वो पू लगंबा एक cell पाई जाता है, जिसको कि क्या कहते है, unicellular alga, जो कि है आपका estabularia, और ये बहुत important है, most important है, आप नोट के लिजे, अगर आपके MCQ बेस्ट question हो रहे हैं, तो यहां से question जरूर बनीगा, बिन हम बात कर लेते हैं, अगर cell के number की, तो cell का number भी क्या होता है, variable होत होता है, जैसे कि east में, मतलब एक ही cell में पूरा function, हर function एक ही cell में होगा, या multicellular हो सकता है, जैसे कि आप human को consider कर सकते हैं, एक data बताता है, कि एक 80 kg का human है, उसमें लगभग 60,000 billion, 60,000 billion cells देखे गए, ठीक है, अगर एक 80 kg का human, उसमें 60,000 billion, आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं, यह कितना बड़ा, ठीक है, अगर बात कर लें, cell shape की, ठीक है, cell shape की बात कर लें, तो cell का shape changeable होता है, spherical हो सकता है, polygonal हो सकता है, disc like हो सकता है, cube like हो सकता है, तो cell का shape क्या होता है, बहुत जादे variable होता है, और cell की shape की बात करें, तो यह cell अपने according क्या करते हैं, अपनी body को change भी क कुछ amoeba का structure पाया जाता ठीक है अगर यहां पर food आ गया और amoeba को इसको इंगल्फ करना है तो यह क्या करेगा इस तरीके से अपने body में change ले आएगा और इस food को खाने के लिए उसी तरीके से अपना body का shape बना लेगा दूसरा example अगर आप लेते हैं अपना safe change कर लेती है जैसे अगर आपकी body में defense का का काम कोन करता है आपकी body को protection antibody देती है और antibody में सबसे जादे जरूरी होता है अपका leukocyte अगर leukocyte आपकी body में है तो वो क्या करता है जिस हिसाब से आपका pathogen आएगा उस हिसाब से अपनी body को change कर लेगा अब आज की lecture में बस इतनी ही चीज़े हम cover करते हैं धीरे-धीरे हम सिप चीजों को बहुत अच्छे से समझते हुए चलेंगे और आपसे एक request है कि आप please notes बनाते हुए चलिएगा और इसके आगे के lecture में सेल का टाइप पढ़ेंगे और अनिमल सेल प्लांट सेल में डिफरेंस के बारे में पढ़ेंगे तब तक लिए पढ़ते रहे बढ़ते रहे थांक्यों अब्रीवन